तो आप सबको नमस्ते, प्रणाम। मैं आपको अपना ठाकुर Prakhar Singh और रात के दस बज चुके हैं और कहानी का जो सिलसिला है बदस्तूर जारी है। तेलंगाना में एक जगह लगती है भुवनगिरी, और मैं बात कर रहा हूँ साल उन्नीस सौ इक्यासी के आसपास की। इसी भुवनगिरी में उन्नीस सौ इक्यासी में एक लड़की का जन्म होता है। लड़की का नाम घर वालों ने बड़े प्यार से रखा प्रत्युषा। देखने में बचपन से ही बेहद खूबसूरत। प्रत्युषा के जो फादर थे उनकी इत्तेफाक से या फिर बदकिस्मती कहें, बचपन में ही डेथ हो जाती है। अब प्रत्युषा का एक भाई भी था, प्रवीण। अब चूंकि फादर की डेथ हो गई तो प्रत्युषा को पालने की, पोषने की, परवरिश देने की, अच्छी शिक्षा देने की ये तमाम जिम्मेदारी प्रत्युषा की जो मदर थी सरोजनी देवी, उन पे आ जाती है। हालांकि जो सरोजनी देवी थी वो उस टाइम गवर्नमेंट टीचर थी एक प्राइमरी स्कूल में, इस वजह से थोड़ी बहुत सैलरी वहाँ से मिल जाती थी। तो उसी पैसे से जैसे तैसे करके अपनी बेटी को पढ़ाया लिखाया, अपने बेटे को भी पढ़ाया। घर वालों की इच्छा थी, खासकर मदर की, कि चाहे बेटा चाहे बेटी, दोनों में से अगर कोई भी एक ठीक ठाक मुकाम हासिल कर लेगा तो कहीं ना कहीं परिवार की जो ज़िंदगी है थोड़ी सी सुधर जाएगी, जो संघर्ष भरा जीवन है वो थोड़ा बहुत पटरी पे आ जाएगा। प्रत्युषा जो थी वो बचपन से ही अपनी फैमिली को सपोर्ट करना चाहती थी। बचपन से ही उसकी इच्छा थी कि वो कुछ ऐसा करे जिससे उसका, उसके भाई का, उसकी माता का, तीनों का दुख दूर हो जाए। वो हमेशा देखती कि किस हिसाब से उसकी मम्मी संघर्ष कर रही है। आज के हिसाब से उस टाइम जो चीज़ें थी उतनी मॉडर्न भी नहीं थी। महिलाओं के लिए बाहर निकलना वो भी बड़ा मुश्किल था। अपनी बेटे बेटी को पालना वो भी नामुमकिन होने के बराबर था, क्योंकि महिलाएं न ज़्यादा बाहर जाती थी, ना ही उन्हें ज़्यादा फ्रीडम मिलता था, ना ही वो शॉपिंग कर सकती थी, ना ही बाहर से अपनी ज़रूरत की चीज़ें ला सकती थी। अब साल उन्नीस सौ इक्यासी के आसपास ये चीज़ें लगभग नामुमकिन। उसके बाद भी सरोजनी जैसे तैसे करके प्रत्युषा को, प्रवीण चंद्रा को, दोनों को पाल पोस रहे हैं। तो ये तमाम चीज़ें जब प्रत्युषा देखती तो बड़ा हर्ट होती है। उसे लगा कि कुछ तो किया जाए। पहले उसने पढ़ने लिखने पे ध्यान लगाया। उसने संतोष विद्या निकेतन से अपनी जो प्राइमरी शिक्षा है उसे पूरा किया। उसके बाद फिर उसने सोचा कि अगर होटल मैनेजमेंट कर लिया जाए, क्योंकि उस टाइम के हिसाब से थोड़ा हटके कोर्स था, तो हो सकता है कि ठीक ठाक नौकरी मिल जाए, क्योंकि देखने में भी वो अच्छी थी, खूबसूरत थी। तो होटल मैनेजमेंट और जॉब में इस चीज़ का उसे एक तरह से एडवांटेज मिलता। ज़्यादातर होटल वाले हों या फिर ऐसी कोई कोचिंग इंस्टीट्यूट ही आप देख लीजिए, खूबसूरत लड़कियों को अपने रिसेप्शन पे ज़्यादा बैठाना चाहते हैं। तो प्रत्युषा ने फिर अपनी मम्मी से इस बारे में बात की। उसके बाद एक कॉलेज है जेबी इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट, वहाँ से उसने होटल मैनेजमेंट का कोर्स करना शुरू कर दिया ट्वेल्थ के बाद। अब इधर होटल मैनेजमेंट का कोर्स कर रही है, अब किस्मत कहें या फिर बदकिस्मती कहें, वहाँ से कुछ उसका हो नहीं पाया। अब उसका हो नहीं पाया, वो परेशान, करे क्या। इसी दौरान फिर उसके दिमाग में एक ख्याल आया कि काम करते हैं, कुछ सिनेमा वगैरह में ट्राई करते हैं। अब सिनेमा वगैरह में जब ट्राई करने का उसने सोचा, इस बारे में उसने अपनी माता से बात की, सरोजनी देवी से। जो माता थी उन्होंने भी कहा कि ठीक है आप करो बेटा, जो भी हो सकता है हम आपके सपोर्ट में खड़े हैं। इसी के बाद से अब एक्टिंग का भूत भी था, देखने में भी खूबसूरत थी। काफ़ी लोगों ने कहा भी कि ये तो अगर फिल्मों में ट्राई करे तो हीरोइन बन जाए। इसी वजह से फिर अब प्रत्युषा अपने होटल मैनेजमेंट को बीच में ही छोड़ती है और छोड़ने के बाद अलग-अलग जो टेलीविज़न थे, जो थिएटर वगैरह होते थे, उसमें ट्राई करना शुरू करती है, कभी कहीं और कभी कहीं और, लेकिन बात बन नहीं रही थी उस हिसाब से। लगातार वो मेहनत कर रही है, लगातार कोशिश कर रही है, कभी कहीं जाती ऑडिशन देती, लेकिन लोग समझ नहीं पाते। साल दर साल गुजरते रहे, प्रत्युषा कोशिश करती रहे, लेकिन इसी दौरान प्रत्युषा की किस्मत को एक बूस्ट मिलता है। दरअसल एक कंपटीशन हुआ था उस टाइम, जिसे कहा गया उस टाइम टेलीविज़न स्टार कॉन्टेस्ट। इस टेलीविज़न स्टार कॉन्टेस्ट में प्रत्युषा ने भी पार्टिसिपेट किया। अब वो पार्टिसिपेट करती है, इत्तेफाक से किस्मत सही, जीत तो नहीं पाई, लेकिन वहाँ पे एक अवार्ड था जिसे कहा गया लवली स्माइल, यानी जितनी भी लड़कियाँ उसमें पार्टिसिपेट की थी उसमें से जिसकी स्माइल सबसे ज़्यादा प्यारी होगी, ये अवार्ड उसी को मिलेगा। अब प्रत्युषा ने जब इसमें पार्टिसिपेट किया और इसकी स्माइल, इसके चेहरे के नखरे, इसके नक्शे को जब वहाँ के जजेस ने देखा तो फिर इसे लवली स्माइल का एक अवार्ड दिया। और यहीं के बाद से फिर प्रत्युषा ने कभी पीछे मुड़ के नहीं देखा, लगातार वो बुलंदी पे चढ़ती चली गई। लगातार उसने फिर वो मकबूलियत, वो शोहरत हासिल की कि शायद कहते हैं कि अगर वो ज़िंदा रही होती, अगर वो ठीक ठाक रही होती, तो आने वाले टाइम में साउथ की एक दिग्गज हीरोइन निकल के सामने आती वो। जब उसने ये कॉन्टेस्ट जीता, लवली स्माइल वाला अवार्ड उसे मिला, इसी के बाद से फिर उसने फिल्मी दुनिया में काम करना शुरू किया। कई मूवीज़ उसने की। साल उन्नीस सौ अट्ठानवे में उसकी एक मूवी आई जिसका नाम था रायडू, और ये तेलुगु मूवी थी।
अब जैसी रायडू मूवी आई, आने के बाद फिर इस मूवी में उसने काम किया, बतौर हीरोइन काम किया, मूवी रिलीज़ हुई। कहते हैं कि मूवी ठीक ठाक कमाई करती उस टाइम पे, और इस पूरी मूवी के चलने का जो श्रेय था, और ख़ासकर उस टाइम उन्नीस सौ अट्ठानवे, सत्तानवे, खासकर 2010 तक, जब ज़्यादातर चीज़ें इंटरनेट सोशल मीडिया पे नहीं थी, उस टाइम हीरोइन का सुंदर होना ज़्यादा ज़रूरी था। इसके विपरीत कि हीरोइन एक्टिंग कैसे करती है, क्योंकि उस टाइम भी बड़ा वेरिएशन था कि हीरो की जो फीस होगी वो कई गुना ज़्यादा होगी हीरोइन से। हीरोइन को ज़्यादा मतलब नहीं दिया जाता था, ना कोई एक्शन रोल, ना कुछ, एक मजलूम सी शख्सियत दिखाई जाती थी। सारा न्याय से लड़ने का जो काम होता वो भी हीरो करता। हीरोइन बस गाना, डांस, रोमांस, एक तरह से हीरो की कमज़ोरी के रूप में उसे दिखाया जाता। तो उस टाइम जब ये तमाम चीज़ें चल रही थी, उस टाइम प्रत्युषा ने अपनी एक्टिंग के दम पे जो रायडू मूवी थी उसे आगे बढ़ाया। यहीं से फिर इसके किस्मत का दरवाज़ा खुला। इसके बाद एक दूसरी मूवी आती है उसी साल, जिसका नाम था श्री रामुलुइया। इस मूवी में भी प्रत्युषा ने बड़ा अच्छा काम किया। इसी के बाद से बड़े-बड़े डायरेक्टरों की निगाह में वो चढ़ती चली गई। बड़े-बड़े डायरेक्टर उसे पसंद करने लगे, बड़े-बड़े लोग उसे चाहने लगे, टीवी पे वो आने लगी, लोग उसको देखने के लिए अब दीवाने हो गए। लगभग 4 से 6 सालों में उसने बैक टू बैक 10 मूवीज़ दी। इन 10 में से 10 ऐसी थी, चाहे वो हिट हुई चाहे फ्लॉप हुई, लेकिन इन दसों मूवीज़ में जो प्रत्युषा थी उसके एक्टिंग के लोग कायल होने लगे। यहाँ तक लोग प्रेडिक्शन लगाने लगे कि अगर मूवी में प्रत्युषा है तो लोग किसी और को नहीं प्रत्युषा को देखने आएंगे। बला की खूबसूरती, कमाल की अदाकारा, सब कुछ ऐसा कि मानो रियल में हो रहा हो। तो लोग अब प्रत्युषा के फ़ैन होने लगे। अब इधर प्रत्युषा की ज़िंदगी जब सेट होने लगी तो फिर प्रत्युषा भी अपनी लाइफ में काफ़ी खुश, क्योंकि ठीक ठाक पैसे मिलने लगे, ठीक ठाक शोहरत आने लगी। इसी दौरान प्रत्युषा का एक और सपना था। दरअसल प्रत्युषा चाहती थी कि एक लड़का है जिसे वो प्यार करती थी, उससे शादी हो जाए, जिसका नाम था सिद्धार्थ रेड्डी। बचपन की दोस्ती थी, बचपन से ही सिद्धार्थ रेड्डी को पसंद करती थी, चाहती थी। सिद्धार्थ भी चाहता था। इस बारे में प्रत्युषा की मदर को भी पता था, वो भी चाहती थी कि ठीक है लड़का अच्छा है, शादी हो जाए। सिद्धार्थ उस टाइम में इंजीनियर था। अब उस टाइम में इंजीनियर भी अपने आप में बेहद ऊंची पोस्ट मानी जाती थी। अब सिद्धार्थ रेड्डी के बारे में जब प्रत्युषा के मदर को, उसके भाई को पता चला तो वो तो काफ़ी खुश थे। उनकी इच्छा थी कि प्रत्युषा इसी से शादी करे। लेकिन इसके विपरीत जो सिद्धार्थ रेड्डी के मदर फादर थे, यानी उनके जो माता जी थी, उनके जो पिताजी थे, वो नहीं चाहते थे कि सिद्धार्थ रेड्डी प्रत्युषा से शादी करें। अब यहीं से दोनों के रिश्तों में दरार आनी शुरू हुई। दोनों एक दूसरे से मिल नहीं पा रहे थे। फिर भी जैसे तैसे करके दोनों ने अपने रिश्ते को जिंदा रखा, अपने रिश्ते को बचाए रखा। लेकिन ये तमाम चीज़ें 23 फरवरी साल 2002 को ऐसा होता है कि एक की ज़िंदगी चली गई, एक जेल चला गया। और आज भी प्रत्युषा की जो माँ है, उस टाइम से लेकर तब तक उनकी आखिरी सांसें चली, तब तक वो लगातार मीडिया और तमाम लोगों से संपर्क करती रही, सबसे कहती रही कि मेरी बिटिया के साथ गलत हुआ और उसे इंसाफ दिलवा दिया जाए, और एक बेगुनाह को फंसाया गया। अब क्या हुआ वो आपको बताता हूँ। दरअसल प्रत्युषा और सिद्धार्थ दोनों एक दूसरे को काफ़ी प्यार करते थे। इधर प्रत्युषा की जो मकबूलियत थी, उसकी जो शोहरत थी, उसका जो जौहर था, वो आसपास के तमाम लोग उसके फ़ैन, कहीं जाए तो लाइन लग जाए, लोग उसको देखने के लिए पागल हो जाए। तो ऐसे में अब सिद्धार्थ और प्रत्युषा बड़ा छुप छुपा के मिला करते थे। ऐसे ही तेईस फरवरी साल दो हज़ार दो की तारीख थी जब दोनों मिलने का फैसला करते हैं। सबसे पहले जो प्रत्युषा है और जो सिद्धार्थ है, दोनों एक ब्यूटी पार्लर में मिलते हैं। पार्लर में मिलने के बाद प्रत्युषा और सिद्धार्थ एक दूसरे के साथ एक कार में बैठते हैं। बैठने के बाद रास्ते में रुकते हैं। रुकने के बाद कीटनाशक और कोल्ड ड्रिंक खरीदते हैं। खरीदने के बाद एक जगह जाते हैं। अब जैसे ही गाड़ी से सिद्धार्थ उतरता है, उसके बाद प्रत्युषा उतरती है। तो एक शख्स खड़ा था, उसने फ़ौरन देखा कि सिद्धार्थ और प्रत्युषा उतरे। उतरने के बाद चूँकि वो प्रत्युषा का फ़ैन था, वो चाह रहा था कि अगर मैम लौट के आए तो एक बार इनसे बात करूं, ऑटोग्राफ ले लूं, कुछ अपने बारे में कहूं, कुछ उनके बारे में जानूं। अब ये नीचे इंतज़ार कर रहा, उसके बाद प्रत्युषा और सिद्धार्थ उस बिल्डिंग के अंदर दाखिल होते हैं, एक कमरे में जाते हैं। जाने के बाद इधर ये जो फ़ैन था नीचे इंतज़ार कर रहा, उसे लगा कि घंटे दो घंटे में आ जाएंगे, लेकिन अब दो चार घंटे गुजर गए। ये नीचे वेट कर रहा, परेशान है कि मैम आई क्यों नहीं। मन में एक हिचक भी है, एक डर भी है कि पता नहीं, हो सकता है रात रुक जाए। लेकिन अब जिस हिसाब से उस बिल्डिंग में लोग आते जाते थे, इसे पता था कि ज़्यादा देर ये लोग रुकेंगे नहीं। तो घंटे दो घंटे चार घंटे इसने वेट किया। लेकिन फिर जब प्रत्युषा और सिद्धार्थ नहीं निकलते तो फिर इसने सोचा कि चलते हैं एक बार रूम पे जाके देखते हैं कि आखिर रूम में अगर हो तो वहीं बात कर लें। इसके बाद ये जाता है। जाने के बाद दरवाजे को खटखटाता है। अब इसने दरवाज़ा खटखटाया, अंदर से कोई रिस्पॉन्स आया नहीं। इसे थोड़ा अजीब भी लगा, अब डर भी लगा कि कहीं मैम को मैंने डिस्टर्ब ना कर दिया हो। इसके बाद एक दो बार इसने और खटखटाया, फिर अंदर से कोई हलचल, कोई रिस्पॉन्स नहीं। अब इसे थोड़ा अजीब लगा। कितनी देर में तो आदमी चाहे गुस्से में ही आके दरवाज़ा खोल देता और खोलने के बाद कहता है कि क्या है बताओ, लेकिन अंदर से कोई रिस्पॉन्स नहीं। इसके बाद इसने दरवाजे को तोड़ने का फैसला किया और आसपास के कुछ और लोगों को बुलाया। इसके बाद ये दरवाज़ा तोड़ता है और जैसे ही अंदर जाता है, अंदर जो कुछ देखता है, देखने के बाद चेहरे की हवाइयाँ उड़ जाती हैं, पैरों तले ज़मीन खिसक जाती है।
अंदर प्रत्युषा पड़ी हुई थी, साथ ही सिद्धार्थ भी पड़ा हुआ था। मुंह से दोनों के झाग निकल रहा था और झाग निकलने के बाद दोनों अचेत पड़े थे। ये चीज़ जैसे ही वो शख्स देखता है, आसपास के लोग देखते हैं, फ़ौरन दोनों को उठाते हैं, हॉस्पिटल लेके जाते हैं। केयर हॉस्पिटल उस टाइम पे था। वहाँ पे जैसे ही लेके जाते हैं, ले जाने के बाद डॉक्टर चेक करते हैं तो सिद्धार्थ के अंदर तो जान बाकी थी, लेकिन प्रत्युषा दम तोड़ चुकी थी। ये चीज़ जैसे ही आसपास के लोग जानते हैं, फ़ौरन हड़कंप मचता है, पुलिस आती है। आने के बाद फ़ौरन डॉक्टर, पुलिस ये मिल के बॉडी कब्ज़े में लेते हैं। ये होता है कि एक 20 साल की एक्ट्रेस इस कदर कैसे मर गई। क्योंकि साल 1981 में जन्म हुआ, साल 2002 कायदे से अगस्त में जन्म हुआ था, फरवरी में 23 तारीख को ये घटना घट गई, तो 20 साल लगभग उम्र। परेशान फ़ौरन ये हुआ कि पोस्टमार्टम हो, और उस टाइम जो पोस्टमार्टम करने वाले थे और जिनको फाइनल रिपोर्ट बनवानी थी, उनका नाम था डॉक्टर मुन्नी स्वामी। प्रत्युषा का पोस्टमार्टम होता है और जैसे ही पोस्टमार्टम होता है, होने के बाद रिपोर्ट जो आती है वो चौंकाने वाली थी। रिपोर्ट में ये कहा गया कि प्रत्युषा का रेप हुआ है और साथ ही गला घोट के उसका कत्ल किया गया। अब ये खबर जैसी लोगों के सामने आई, लोग हैरान थे कि एक हीरोइन के साथ ऐसा कैसे हो सकता है। इसी दौरान जो प्रत्युषा की मदर थी, फ़ौरन मीडिया और लोगों के सामने आती हैं और एक MLA का नाम लेते हुए कहती हैं कि उसी के दोनों बेटों ने ऐसा किया और वो कई बार मेरी बेटी की इज्जत लूट चुके हैं। अब इतना कहने के बाद फ़ौरन हड़कंप मचता है। हड़कंप मचने के बाद एक तरह से अफरा तफरी का माहौल, ऊपर से नीचे तक पूरा सिस्टम हिल गया। फ़ौरन जो मौजूदा सरकार थी उसने जो जांच है वो सीबीआई के हवाले कर दिया। अब सीबीआई आती है, सीबीआई आने के बाद जांच पड़ताल करती है, फिर से तमाम पहलुओं को खंगालती है और जब जांच पड़ताल करती है और फिर से तमाम पहलुओं को खंगालती है तो पूरी रिपोर्ट बदल जाती है। पहले डॉक्टर ने कहा कि रेप हुआ, गला घोट के कत्ल किया गया। सीबीआई ने अपनी रिपोर्ट में कहा है कि ना तो रेप हुआ ना गला घोट के कत्ल हुआ, बल्कि जो प्रत्युषा है उसने सुसाइड अटेम्प्ट किया और उसके साथ सिद्धार्थ ने भी किया। अब ये लाइन जैसे ही बोला, फ़ौरन जो प्रत्युषा की मदर है वो फिर से मीडिया के सामने आती है और कहती है कि नहीं, अगर मेरी बिटिया ने सुसाइड किया भी है तो भी मेरी बेटी को सुसाइड के लिए उकसाया गया है, उसके पीछे रीज़न है। क्योंकि एक घंटे पहले मेरी बेटी से बातचीत मेरी हुई थी, बेहद खुश थी, सिद्धार्थ के पास थी वो, तो ऐसा क्या हो गया कि वो सुसाइड कर चुकी है। और MLA ने जो कुछ किया था उसके बेटों ने, उसके बारे में तो मुझे पहले से पता है, तो उसी की वजह से हो सकता है सुसाइड किया हो। लेकिन माँ चाहे जितना कहती रही, माँ चाहे जितना उस MLA उसके बेटों पे आरोप लगाती रही, ना ही सीबीआई ने कुछ किया, ना ही इस माँ के बारे में किसी ने कुछ सोचा। अंत में जिस डॉक्टर ने पोस्टमार्टम रिपोर्ट तैयार की थी कि गला घोट के कत्ल हुआ, जो कुछ हुआ था, उस तमाम रिपोर्ट बनाने वाले डॉक्टर को सस्पेंड कर दिया गया और यह कहा गया कि जो डॉक्टर मुन्नी स्वामी है उनकी रिपोर्ट ने कंट्रोवर्सी पैदा कर दी है। उनको हटाने के बाद फिर जो प्रत्युषा की माँ थी उन्होंने केस लड़ने का फैसला किया, कुछ गवाह तैयार किए। एक ऐसा गवाह था जो गवाही देने वाला था प्रत्युषा की माँ के हिसाब से कि रेप हुआ था और जिन लोगों ने किया उनको मैंने देखा था। लेकिन इससे पहले कि वो गवाह कोर्ट पहुंचता उसकी भी अचानक से मौत हो जाती है। यानी पहले पुलिस जांच पड़ताल करती है, जो रिपोर्ट डॉक्टर बनाते हैं उसको सीबीआई आके चेंज कर देती है। उसके बाद फिर इसमें जो एक दूसरा शख्स बचा सिद्धार्थ, उसने अपना बयान क्या दिया, पुलिस के सामने क्या कुछ कहा उसको कोई नहीं जानता। बस ये कह दिया गया, सीबीआई ने कोर्ट में प्रूव कर दिया कि सिद्धार्थ ने सुसाइड करने के लिए उकसाया, इस वजह से प्रत्युषा ने आत्महत्या की और इस पूरे मामले का दोषी वही है जो खुद प्रत्युषा के साथ ज़िंदगी और मौत की लड़ाई लड़ रहा था, इसलिए जो सज़ा हुई वो सिद्धार्थ को हो गई। सच्चाई क्या है आज भी सामने नहीं आई। MLA के बेटे ने क्या किया था क्या नहीं किया था ये भी कोई नहीं जानता। लेकिन जब जब इस केस के बारे में प्रत्युषा की माँ से पूछा गया तब तब प्रत्युषा की माँ ने यही कहा कि नहीं, मेरी बिटिया के साथ ऐसा कुछ हुआ था और MLA के बेटे ने ही किया था। लेकिन आज भी बेचारी इंसाफ मांगते मांगते बूढ़ी हो गई, नज़रें ख़त्म हो गई, दुनिया से गायब हो गई, लेकिन किसी को कोई जानकारी नहीं। तो फिलहाल ये थी पूरी कहानी और अब आपसे कल फिर मुलाकात होगी किसी दूसरी कहानी के साथ। तब तक अच्छे रहिए, खुश रहिए, अपना ख्याल रखिए, अपने देश का ख्याल रखिए। जय हिंद, वंदे मातरम।